Hello student, welcome to Swati's classes. आज हम देखेंगे सेवेंथ स्टैंडर्ड का science lesson number twenty in the world of stars. इस लेसन का सेकेंड पार्ट। फर्स्ट पार्ट मैंने ऑलरेडी अपलोड कर दिया है स्टूडेंट, अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। इस चैनल पे आपको सेवेंथ स्टैंडर्ड के हिस्ट्री, सिविक्स, साइंस और मैथ्स की भी वीडियो मिलेंगी। तो चलिए सेकेंड पार्ट को स्टार्ट करते हैं। The sun, the moon and the stars are seen to rise in the east and set in the west because the earth rotates from the west to the east. तो देखिए स्टूडेंट, जो हमें सन, मून, स्टार जो होते हैं ये ईस्ट में उगते हुए दिखाई देते हैं एंड वेस्ट में डूबते हुए दिखाई देते हैं। तो ऐसा क्यों होता है? तो उसका रीज़न ये है क्योंकि हमारी जो अर्थ है ये रोटेट होती है वेस्ट टू दी ईस्ट, उसके कारण हमें जो है सन, मून, स्टार्स जो होते हैं ये ऐसा लगता है कि ईस्ट में उग रहे हैं और वेस्ट में क्या होते हैं, सेट मतलब डूब जाते हैं। तो ये रीज़न आपको यहाँ पे दिया है। अगर इनकेस आपको क्वेश्चन आता है तो ये आंसर आपको लिखना है वहाँ पे। If you observe carefully, we will also notice that stars rise and set 4 minutes earlier every day. तो अगर हम लोग रोज़ अगर आप ऑब्जर्व करोगे स्काई में तो आपको ये चीज़ पता चलेगी, आप नोटिस कर सकते हो कि आज जैसे स्टार्स जिस टाइम में वो राइज होते हैं, उगते हैं, हमें दिखाई देते हैं, तो नेक्स्ट डे अगर आप देखोगे तो 4 मिनट्स वो जल्दी आ जाते हैं earlier. That is, if a star rises at 8 P M tonight, it will rise at 7:56 P M tomorrow. अगर आज वो 8 बजे आप देखते हो कि स्टार आपको दिखाई देंगे 8 बजे, तो अगर आप दूसरे दिन देखोगे तो 4 मिनट पहले ही वो आपको दिखाई देंगे। Against the background of stars, the sun and the moon appear to move from the west to the east, the sun moving through 1 degree every day and the moon through 12 to 13 degree. तो ये जो, अ, रिवॉल्यूशन या फिर रोटेशन हम लोग बोलते हैं कि अर्थ जो है रोटेट होता है और रिवॉल्व भी होता है अराउंड द सन, तो ये जो स्टार, सन, मून होते हैं ये भी मूव हो रहे हैं वेस्ट टू दी ईस्ट। और जहाँ पे इनकी डिग्री है जो मूव होते हैं तो वहाँ पे उनकी जो डिग्री है ये भी क्या होती है, चेंज होती है। जैसे कि sun moving through 1 degree every day and moon का दिया है हमें 12 to 13 degrees. This happened due to the motion of the earth around the sun and that of the sun around the moon around the earth. तो ये किसके कारण होता है? क्योंकि अर्थ क्या करती है, सन के अराउंड चक्कर लगा रही है, अ, रिवॉल्व होती है। उसके बाद जो मून होता है ये अर्थ के अराउंड क्या करता है, घूमता है, तो इसके कारण होता है। नेक्स्ट हम देखेंगे कॉन्स्टेलेशन। तो कॉन्स्टेलेशंस क्या होते हैं? तारका समूह या फिर तारका मंडल हम कह सकते हैं कि ग्रुप ऑफ स्टार्स जो होता है उसे कॉन्स्टेलेशन कहा जाता है। A group of stars occupying a small portion of the celestial sphere is called a constellation. तो कॉन्स्टेलेशन क्या होता है? कई सारे जो ग्रुप ऑफ स्टार्स हमें दिखाई देते हैं एक ही जगह पे, तो उन्हें कहा जाता है कॉन्स्टेलेशन, मीन्स तारका समूह और या फिर तारका मंडल कहेंगे। Some of the stars appear to form certain figures of animals, humans और ऑब्जेक्ट्स। तो ऐसे कई सारे जो कॉन्स्टेलेशन होते हैं, कई सारे स्टार्स जो होते हैं एक जगह पे आने के कारण उनके कुछ फिगर्स बन जाती है, एनिमल्स की, ह्यूमंस की या फिर ऑब्जेक्ट्स की।
These figures have been named after certain events or beliefs of the times when the constellation were identified. तो जब ये कॉन्स्टलेशन आइडेंटिफाई किए गए थे तो उन्हें जो फिगर्स बनी थी उनकी वहाँ पे, तो उसके कारण उन्हें कुछ नाम भी दिए गए थे। In this way western observers have divided the celestial sphere into 88 constellation. तो ये जो ऑब्जर्वेशन उनका हुआ उसके हिसाब से यहाँ पे उन्हें 88 कॉन्स्टलेशन जो है डिवाइड किए गए हैं। Similarly, ancient Western astronomers put forward the idea of 12 zodiac signs, means जो राशि भविष्य आपने सुना होगा, राशि होती है बारह तरीके की, तो ये आपको यहाँ पे दिया है। Whereas Indian astronomer suggested the 27 nakshatra। तो जो फॉरेन वेस्टर्न कंट्री के जो एस्ट्रोनॉमर्स थे तो उन्हें उन्होंने क्या किया था, ट्वेल्व जोड़े जोडिक साइंस मीन्स जो राशि होते हैं, जो बारह राशि होती है उनका उन्होंने क्या किया था, आइडिया लगाया था। और उसके बाद जो इंडियन एस्ट्रोनॉमर थे उन्होंने ट्वेंटी सेवन नक्षत्र होते हैं ये सजेस्ट किया था। तो जोडियाक साइन जो होते हैं, जो राशि चक्र के साइन होते हैं बारह, उनके बारे में हम यहाँ पे देखने वाले हैं। The ecliptic has been imagined to be divided into twelve equal parts. Thus each part subtended thirty degrees at the center of the celestial sphere. तो इसका एक डायग्राम भी है जो आपको नेक्स्ट पेज पे देखना है। Each of this part is called राशि और जोडिक साइन। तो इसे जो राशि चक्र है क्यों कहा जाता है, ये आपको जो नेक्स्ट पेज पे पूरा डायग्राम ही दिया है तो वहाँ पर आपको इजीली समझ में आएगा। They are name Aries, Taurus, Gemini, Cancer, Leo, Virgo, Libra, Scorpio, Sagittarius, Capricorn, Aquarius and Pisces. तो ये जो है बारह राशि के नाम आपको दिए गए हैं। जैसे कि आपने हिंदी मराठी में सुना होगा, जैसे कि तुल राशि होती है, मीन राशि होती है, कुंभ राशि होती है, तो वही ये बारह नाम जो है आपको यहाँ पे दिए गए हैं। नेक्स्ट देखेंगे नक्षत्र क्या होते हैं। The moon completes one revolution around the earth in approximately 27.3 days. तो जो हमें पता है कि मून जो है अर्थ के अराउंड क्या करता है, रिवॉल्व करता है, रिवॉल्यूशन करता है, तो उसे कितने दिन लगते हैं, 27.3 डेज लगते हैं। The portion travels by the moon in one day is called a nakshatra। तो जित एक दिन में जितना पोर्शन यहाँ पे ट्रैवल्स होता है या फिर मून जो है चक्कर लगा रहा है तो जितना कवर करेगा जो डिस्टेंस वन डे में, उसे कहा जाता है नक्षत्र। So if you divide 360 degrees into 27 equal parts, तो 360 डिग्री क्यों, क्योंकि अर्थ के अराउंड पूरा एक चक्कर लग रहा है तो 360 डिग्री में आएगा। तो उसे अगर 27 इक्वल पार्ट में अगर हम कन्वर्ट करते हैं तो each part is about 13 degrees and 20 minutes. तो यहाँ पे अगर डिवाइड करेंगे हम तो वहाँ पे आंसर मिलेगा हमें कि 13 डिग्रीज एंड 20 मिनट्स आएगा ईच पार्ट। A nakshatra is known from the brightest star that it contains. तो नक्षत्र जो है ये ब्राइटेस्ट स्टार माना जाता है। And this brightest star is called the Yog Tara. तो उसे क्या कहा जाता है? योग तारा कहा जाता है। Which nakshatra we can see during a sky watch depends upon the position of the earth along its orbit. तो जो नक्षत्र है ये हम स्काई में देख सकते हैं, लेकिन ये किसके ऊपर डिपेंड होता है कि position of the earth along its orbit. उसके ऑर्बिट में कहाँ पे हमारी अर्थ की पोजीशन है वहाँ से हम देखेंगे तो वो पोजीशन चेंज होता है। उसके बाद नेक्स्ट पेज पे हम देखेंगे getting to know some constellation. तो जो तारका समूह हमने देखे थे, जैसे पहले हमने डिस्कस किया कि कुछ जो तारका समूह होते हैं, जो स्टार्स होते हैं, उनके कारण कुछ फिगर फॉर्म होने लगते हैं, तो वही हमें यहाँ पे दिया है। तो फर्स्ट आपको जो पिक्चर यहाँ पे दिख रहा है सप्तर्षि और द ग्रेट बियर जिसे कहा गया है। During summer nights one can see a particular arrangement of seven stars, we call them Saptarshi. तो सेवन स्टार्स है, इसके लिए उन्हें नाम क्या दिया है, सप्तर्षि कहा गया है। And in the month of February this constellation rises around eight P M in the north east. तो फेब्रुअरी में अगर हम देखेंगे, फेब्रुअरी मंथ में, तो आठ बजे तक हमें ये नॉर्थ ईस्ट में दिखाई देता है। तो किस तरीके से दिखाई देता है देखिए, आप अगर डायग्राम देखोगे तो इस तरीके से जो है यहाँ पे सेवन देखिए, one two three four five six and seven stars है। इनको इस तरीके से लाइन से जोड़ा जाएगा तो आपको क्या दिख रहा है यहाँ पे देखिए, इस तरीके काइट कोई जो उड़ती है तो उसका कैसे शेप दिखता है, उसी तरीके से हमें यहाँ पे ये शेप दिखेगा। देन हम देखेंगे यहाँ पे it is in the shape of a quadrangle with a tail made up with three stars. तो देखिए किस तरीके से शेप दिख रहा है आपको कि क्वाड्रेंगल दिख रहा है यहाँ पे और उसकी एक टेल हमें दिखाई दे रही है और एक जैसे काइट उड़ता है उस तरीके से हमें ये दिखाई देगा। उसके बाद देखेंगे कि different countries have different names for this constellation. तो कई सारे अलग-अलग देशों में अलग नाम है, जैसे कि इंडिया में इसे सप्तर्षि कहा जाता है, तो अगर इंग्लिश में हम कहे, अ, कहेंगे तो उसे ग्रेट बियर भी कहा जाता है। नेक्स्ट हमें दिया है यहाँ पे शर्मिष्ठा और कॉस्पियो जिसे नाम दिया गया है। The constellation of Saptarshi and Sharmishtha और Cassiopeia are useful in locating the pole star. Sharmishtha is made up of five bright star which are distributed along the figure of the letter M. तो अगर आप यहाँ से देखोगे तो आपको दिख रहा है one two three four and five, कितने स्टार्स है? फाइव स्टार्स है। इसी तरीके से अगर ये लाइन जोड़ी जाएगी तो हमें कौन सा लेटर दिख रहा है, तो एम लेटर की तरह हमें ये दिखाई देता है। And the perpendicular bisector of the line joining the third and fourth stars in Sharmishtha goes toward the pole star. तो यहाँ पे अगर पोल स्टार है तो ये बाइसेक्ट करता है यहाँ पे जो थर्ड नंबर का स्टार है उसे। तो ये आपको यहाँ पे, अ, फिगर देख के समझ में आ जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट हम देखेंगे मृग नक्षत्र और Orion has very bright star. तो यहाँ पर भी आपको एक तरीके का डायग्राम दिख रहा है, देखिए यहाँ पे अगर आप देखोगे तो इस तरीके से, और बीच में जो है आपको थ्री यहाँ पे स्टार्स दिखेंगे, ये थ्री स्टार्स है और यहाँ पे दो स्टार है इस तरीके से, और यहाँ पे आपको ये फिगर इस तरीके से कुछ दिखाई देगा।
देन उसके बाद देखेंगे, uh, it has seven eight stars of which four are the corners of the quadrangle. तो यहाँ पे फोर दिख रहे हैं क्वाड्रेंगल के लिए, हमें ये फोर कॉर्नर्स में दिखाई देंगे। उसके बाद the line passing through the three middle stars of the constellation when extended meet a very bright star. तो यहाँ पे जो थ्री स्टार्स हमें दिख रहे हैं, यहाँ से अगर लाइन को, अ, यहाँ पे खींचा जाएगा तो यहाँ पे जो ब्राइट स्टार हमें दिख रहा है उसे कहा जाता है व्याध और सीरीज। तो ये नाम आपको दिया गया है यहाँ पे। During the month of December Mriga nakshatra rises at eight P M on the eastern horizon. तो दिसंबर मंथ में अगर आप देखोगे तो रात के आठ बजे आपको ये ईस्टर्न हॉरिजॉन में दिखाई देगा। एंड मेरिडियन ड्यूरिंग फेब्रुआरी में अगर हम देखेंगे फेब्रुआरी एंड जून में तो it sets around eight P M. तो इनके जो टाइमिंग है, अ, ये क्या दिए गए हमें यहाँ पे अलग-अलग दिए गए हैं। नेक्स्ट हमें यहाँ पे देखना है ऋषिक और Scorpio is a constellation with ten to twelve stars. तो यहाँ पे अगर साइड में पिक्चर देखोगे तो आपको समझ में आ जाएगा। ज्येष्ठ और Antares is the brightest among them. This constellation is below the equator in the sky of the southern hemisphere in the third week of April. तो ये कब हमें दिखाई देगा? अप्रैल में। तो देखिए स्टूडेंट, ये, अ, ऐसे देखने से अच्छा है अगर आपको कभी मौका मिलेगा तो स्काई में ज़रूर देखिए, क्योंकि वो रियल देखने का मज़ा कुछ अलग होता है और यहाँ पे अगर पिक्चर में देखोगे तो आपको इतना अच्छे से समझ में नहीं आता है। तो यहाँ पे नेक्स्ट पेज पे हम देखेंगे। तो जो मैंने एक्टिविटी आपको कही थी कि जो राशि चक्र हमने देखा था वो किस तरीके से, तो ये इस पेज पे आपको दिया है। With the help of your friends draw a big circle on the ground as shown in figure 20.4। तो देखिए यहाँ पे सीधा हम लोग क्या करेंगे, डायग्राम ही देखेंगे। तो इस तरीके से आपको क्या करना है, एक्टिविटी है आपके फ्रेंड्स के साथ आप कर सकते हो। तो बीच में क्या होगा, यहाँ पे सन होगा और ये जो आपको ए बी सी जो पॉइंट दिए ये क्या है, हमारी अर्थ है जो कि क्या करती है, रिवॉल्यूशन करती है सन के अराउंड। और ये जो ट्वेल्व आपको सर्कल दिख रहे हैं ये क्या है, राशि चक्र, जो राशि भविष्य में हम लोग यूज़ करते हैं, ट्वेल्व राशि जो होती है हमारी। तो ये ट्वेल्व जो रहेंगे, जो आपके फ्रेंड्स होंगे उनको इस तरीके से आपको खड़ा करना है और उनको एक एक नाम दे देना है आपको। उसके बाद जैसे देखिए पॉइंट ए बी सी जो आपको दिया है कि इस तरीके से जो है हमारी अर्थ क्या करेगी, रोटेट करेगी, अ, रिवॉल्व करेगी अराउंड दी सन। तो जब हम लोग यहाँ से देखेंगे कि पॉइंट ए पे अगर यहाँ पे अर्थ है तो उस टाइम जो है सन के बिहाइंड हमें जो दिखाई देंगे स्टार्स, जिसे नाम दिया गया है स्कॉर्पियो। तो हम लोग क्या कहेंगे कि सन जो है इस राशि में प्रवेश कर रहा है कि स्कॉर्पियो राशि है। सेकेंड अगर यहाँ पे बी दिया है, बी के बिहाइंड अगर हम देखेंगे, सन के बिहाइंड अगर यहाँ पे अर्थ है बी पोजीशन पे, बी पोजीशन पे अगर हमारी अर्थ है, यहाँ से अगर हम देखेंगे तो सन के बिहाइंड हमें कौन सा दिख रहा है, लिब्रा दिख रहा है। तो हम लोग क्या कहेंगे, सन जो है लिब्रा राशि में प्रवेश कर रहा है। जैसे कि आपने कभी सुना होगा कि सन जो है मकर राशि में अभी प्रवेश करेगा या फिर इस राशि में प्रवेश करेगा, तो ये एग्जैक्टली इस तरीके से होता है कि सन के अराउंड ये हम लोग क्या है, जैसे कि आपके जो ट्वेल्व फ्रेंड्स है इस तरीके से राशि के जैसे खड़े हैं और यहाँ पे ए पॉइंट में हमारी अर्थ है, यहाँ से अगर हम देखेंगे सन के बिहाइंड जो राशि आएगी तो उसमें हम लोग क्या कह सकते हैं कि अभी सन इस राशि में प्रवेश करेगा। अगर यहाँ पे अर्थ आती है तो यहाँ पे देखेंगे इस बिहाइंड हमें क्या दिखाई देगा, अगर कैंसर है तो हम लोग क्या कहेंगे कि अभी इस राशि में सन प्रवेश करेगा। तो ये एक एक्टिविटी है, आप लोग कर सकते हो। जैसे कि आपको साइड में दिया है, देखिए in this figure when the girl looks at the flower pot in addition to the flower pot she also sees the trees in the background. अगर वो यहाँ पे जो गर्ल है ये अगर फ्लावर पॉट को देखेगी तो सिर्फ फ्लावर पॉट ही दिखेगा क्या? नहीं, बिहाइंड जो भी बैकग्राउंड है, ट्रीज है या फिर वहाँ पे कुछ घर होगा या फिर कोई भी चीज़ होगी तो वो भी हमें दिखाई देती है। तो वही सेम थिंग यहाँ पर भी होगी कि अगर हम सन को देखते हैं तो उसके पीछे की जो चीज़ें हैं वो भी हमें दिखाई देगी। तो उसी लिए कहा जाता है कि सन जो है इस राशि में प्रवेश कर रहा है। The observer looking at the sun sees not only the sun but also constellation behind the sun. तो सन के बिहाइंड जो कॉन्स्टेलेशन होगा वो भी हमें दिखाई देता है। The constellation can not be seen in bright sunlight but it is indeed present behind the sun. तो सन के जो लाइट होती है वो इतनी ब्राइट होती है कि जिसके कारण हमें वो चीज़ें नहीं दिखाई देती, लेकिन फिर भी वो चीज़ें होती है वहाँ पे। As the earth changes its position, a different constellation or zodiac signs और राशि appears behind the sun. जैसे कि हमने अभी डिस्कस किया कि सन के बिहाइंड जो भी राशि हमें दिखाई देगी, जो कॉन्स्टेलेशन होगा, तो वो हम लोग क्या कह सकते हैं कि वो सन उस राशि में है। जैसे कि हमने फॉर एग्जांपल यहाँ पे दिया है कि मकर संक्रांति के टाइम हम लोग क्या कहते हैं कि सन अभी मकर राशि में क्या करेगा, एंट्री करेगा। तो इस तरीके से है। When the earth is at A for an observer on the earth, देखिए ये पूरा रीड करने से अच्छा जो मैंने अभी आपको एक्सप्लेन किया है वही सारी चीज़ें यहाँ पे दी है। This motion of the sun is called the apparent motion. तो ये जो मोशन होता है सन का उसे हम कहते हैं apparent motion and its path is called the apparent path, और इसे कहा जाता है apparent path. The rising of the sun in the east and its setting in the west is also an apparent motion. तो जो हम लोग देखते हैं कि सन जो है ईस्ट में उगता है और वेस्ट में डूब जाता है, तो ये जो पाथ हमें दिखाई देता है, तो एक्चुअल में तो अर्थ रिवॉल्व होती है, सन तो वहीं पे है, लेकिन जो पाथ हमें दिखाई देता है उसे क्या कहा जाता है, अपरेंट मोशन, क्योंकि सन मूव होते हुए हमें दिखाई देता है। You might have heard some elders saying that a particular nakshatra is in the rising and now prevails. जैसे कि आपके घर में बड़े लोग होंगे तो आपने नक्षत्र सुना होगा कि इस नक्षत्र में अभी सन जो है इस नक्षत्र में है या फिर ये नक्षत्र चल रहा है, ये अभी ख़त्म हो रहा है। तो यही सारी चीज़ें आपको यहाँ पे दी है। It means that at that time if you look at the sun from the earth that particular nakshatra is behind the sun. कि अगर आप जैसे आपके पेरेंट्स पेरेंट्स या फिर कोई बोल रहा है कि अभी ये नक्षत्र चल रहा है, इसका मीनिंग ये क्या होता है कि सन के बिहाइंड वो नक्षत्र आपको दिखाई देगा। यहाँ पे आपको दिया है national institution I U C A A, तो इसका फुल फॉर्म होता है inter university centre for astronomy and astrophysics in Pune carries out fundamental research in astronomy. तो जो एस्ट्रोनॉमी होती है, जो हम लोग भौगोलिक शास्त्र जिसे कहा जाता है, तो ये पूरा जो रिसर्च होता है उसका यहाँ पे नाम हमें इंस्टीट्यूशन का नाम दिया गया है Inter University Centre for Astronomy and Astrophysics. In India Planetariums named after Pandit Jawaharlal Nehru have been established at New Delhi, Bengaluru, Allahabad, Mumbai and at English School in Pune. They present a virtual projection of various stars and constellation as if it were a sky watch. तो जो स्काई वॉच हमने देखा था कि किस तरीके से हमें stars, प्लैनेट्स जो है हम लोग देख सकते हैं विद तो यहाँ पे जो है सेंटर्स बनाए गए हैं कि लोग हम लोग क्या कर सकते हैं वहाँ पे वर्चुअल प्रोजेक्शन मतलब वो चीज़ें हम देख सकते हैं। Do visit this places during a school tour और when your possible. अगर आपको पॉसिबल होता है तो हम लोग ऐसे जगह पे जाके क्या कर सकते हैं, विजिट कर सकते हैं। नेक्स्ट हमें दिया always remember science has prove that the constituent of the solar system. Example जैसे कि सोलर सिस्टम में क्या आता है, सैटेलाइट है, प्लैनेट्स है, कॉमेट्स है, as also distant stars and constellation do not have any influence on human life. Man step on the moon in the twenty century. जैसे आपने सुना होगा कि जो है मून पे जो है नील आर्मस्ट्रॉन्ग जो थे उन्होंने पहले कदम रखा था। He will conquer Mars in the twenty first century. Hence in this age of science holding on to beliefs which have been proved to be wrong through numerous scientific tests is an unnecessary waste of one's time, energy and money. It is necessary to consider all these issues with a scientific frame of mind. तो जैसे आपने देखा होगा मंगलयान वगैरह जो जो हुआ था, तो साइंस एंड टेक्नोलॉजी के बल पे ही जो साइंटिस्ट होते हैं, जो एस्ट्रोनॉमर होते हैं, वो क्या करते हैं, ऐसी चीज़ें हैं या फिर ऐसे जो प्रयोग होते हैं उनको करने की कोशिश करते हैं। तो I hope student आपको जो है ये पूरा लेसन अच्छे से समझ में आया होगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिए।